7.1.1 भारत में धार्मिक विविद्ता बदल रहे थे और नए विचारों को स्विकार करने के लिए तयार थे हर शेत्र में एक ओर जहां जन जातिय समाज के लोग थे जो अपने पारंपरिक रिती रिवाजों के अनुसार देवी देताओं के उपासना करते थे दूसरी और वैदिक धर्म को मानने वाले लोग थे जिनमें ब्राम्मन अग्रणी थे इनमें से कई लोग वेदो को तो मानते थे मगर उसमें वर्णित कर्मकांडों या देवी देवताओं की जगा शिव, विष्णू, आदी की उपासना करते थे वैदिक ब्राम्मनों में भी कई लोग थे जो वैदिक कर्मकांडी की जगा देवताओं की मूर्ती स्थापित करके पूजा पाट करते थे या फिर घर ग्रहस्ति त्याक कर ब्रह्मा का ध्यान करने में विश्वास रखते थे इन सब लोगों ने अपने अपने विचारों के समर्थन में ग्रंथ लिखे एक दूसरे से शास्तार्थ किये और अपने अनुआईयों को अपने विचार वा आचरण सिखाए इन में से प्रमुक थे वैशेशिक, मिमानसावादी और वेदान्ती जो लोग वेदों के अंतिम भाग यानि उपनिशत के विचारों को अपना आधार मानते थे उन्हें वेदान्ती कहते हैं बाद में जाकर वेदान्त मार्ग के लोगों का प्रभाव बढ़ा लिकिन उनमें भी अनेक शाखाएं बनी इनमें सबसे महत्वपूर विचारक थे आठवी सदी के आदिशंकरचारी उनके विचार में अन्तिम सत्य एक ही है जिसे उन्होंने ब्रह्म कहा उनके नुसार बाकी सब मिथ्या है और सत्य तक पहुशने के लिए हमें संसार त्याक कर ज्यान प्राप्त करने का प्रयास करना चाहिए अपने विचार के समर्थन में उन्होंने अनेक ग्रंत रचे फिर भी बहुत से विदानती उनसे सहमत नहीं थे उनमें से एक थे बारहवी सदी के रामानुजाचारी जिनका मानना था कि अंतिम सत्य तो इश्वर है जो दुनिया के स्रिष्टी, पालन और विनाश करता है इसके अलावाद जीव भी है जो उस इश्वर में लीन होने के लिए आतुर है और या भक्ति के माध्यम से हो सकता है इसके बाद सदियों तक इन दोनों विचारकों के अन्याईयों के बीच वाद विवाद चलता रहा और इस बीच नए-नए विचार उत्पन हुए यह तो हुई बात वैदिक ब्रामणों की एक शाखा की इनके अलावा वैदिक परमणपरा में शिव को पूझने वाले शैव शक्ति को पूझने वाले शाक्त विश्नों को पूझने वाले वैश्नों आदी हुए इनका भी आपस में वाद विवाद चलता रहा कि कौन सबसे बड़े इश्वर है उस तक कैसे पहुँचे आदी इनमें से प्रतेक में भी अनेक शाखाएं थी वैदिक परमपरा से बाहर भी अनेक धर्म और सामप्रदाय थे जैसे बौध, जैन, अजीविक, आदी पहली सदी से ही इसाई धर्म का आग्मन केरल और तमिल्लानों में होने लगा था साथवी सदी के बाद इसलाम को मानने वालों की आबादी गुजराच से केरल और उत्तर भारत में बढ़ी ये वेदों और ब्रामपरों के श्रेष्टता को नहीं मानते थे इनमें से कई ऐसे थे जैसे जैनमत या बोधमत जो इश्वर को भी नहीं मानते थे इनमें से प्रतेक की कई शाखाएं और उप्शाखाएं थी ग्यारवी सदी में उत्तरी भारत में तुरकों का राज बना जो इसलाम धर्म को मानते थे उसी समय मध्य इशिया के इसलामी प्रदेशों पर मंगोल कभीलों का आक्रमण हुआ मंगोल कभीले चीन और इसलामी देशों के बीच के मैदान में रहने वाले पशुपालक थे जिन्हों ने तेरवी शताब्दी में पूरे इसलामी राज्यों पर आक्रमण करके उन्हें ध्वस्त कर दिया था उनके प्रकोप से बचने के लिए अनेक इसलामी विद्वानों और सुफी संतों ने भारत में शरण ली इसलाम में भी कईशा खाये थी जैसे सुन्नी और शिया इनमें भी आपस में वाद विवाद और शास्त्रार्थ चलता रहा और विबिन विचारों के पक्ष में अनेक ग्रंथ रचे गये इसलामी संतों वशाशन के प्रभाव में भारत में कई लोगों ने इसलाम धर्म को स्विकार किया जिन्होंने इसलाम धर्म को स्विकार किया उन्होंने भी अपने पुराने धर्म और रीती रिवाजों के कई तत्वों को बनाये रखा इन बातों का एक प्रबल उधारण है पीरों की इसलामी संत दर्गाहों के प्रति शुरद्धा अरब और इराग जैसे देशों में पीरों की मजारों के प्रति अधिक आस्था नहीं देखी जाती लेकिन भारत में प्रमुक सुफि संत थे जैसे ख्वाजा मोयनित दिन चिष्टी और हजरत निजामुद्दीन ओलिया उनके दर्गाहों पर लोग जियारत तीर्थ्यात्रा करने लगे उन दर्गाहों के बारे में यह मानेता थी कि वहाँ उनके बरकत क्रिपा बनी हुई है और उनके आशिरवात से हमारी मनुकामनाय पूरी हो सकती है इस तरह के विश्वास ना केवल मुसल्मानों में बने बलकि उन लोगों में भी बने जो मुसल्मान नहीं थे वे भी इन मजारों में प्रात्ना करने लगे अक्सर वे इन संतों के विचारों को भी धीरे धीरे अपनाने लगे कि इश्वर एक ही है और वह निराकार है उसके सतत्समरण और प्रेमभाव से उस तक पहुँच सकते है आम लोगों के धार्मिक विश्वासों में भी काफी विविदिता थी इन में समय के साथ लगातार बदलाव आ रहे थे हर समुदाय के अपने अपने देवी देवता और उपासना के तरीके थे जब ये समुदाय एक दुसरे के करीब आए और साथ साथ रहने लगे तो वे एक दुसरे के देवी देवताओं को भी अपनाने लगे मध्यकालीन भारत के धर्मे में बहुत विविदिता थी इन विविदित सांप्रदाय वो पन्थों को मानने वाले में आपस में बहस और विवाद भी होते रहते थे लोग एक दूसरी की बातों को मानते भी थे पर कभी-कभी लड़ाई जगड़े भी होते थे इसके बावजूत विवित्ता बनी रही इसका सबसे महत्वपूर्ण कारण यह था कि इन धर्मों में कोई एक अधिकारी केंद्र नहीं बना किसी एक केंद्र या संस्था या व्यक्ति को यह अधिकार नहीं था कि वह सब को बताए कि क्या सही है और क्या गलत हर व्यक्ति या पंथ अपने इस तर पर सही गलत तै करने के लिए स्वतंत्र था हर वेक्ति अपनी जरूरत, अनुभव, रूची के अनरूप अपना पंथ चुन सकता था लेकिन धार्मिक लजीलेपन के साथ समाजिक रूडिवादिता जुड़ी हुई थी मद्यकाल में जाती ववस्था लगभग पूरे भारत में प्रभावशाली होती गई जिसके कारण धर्मगरंतों का अध्यन, मंदिरों में पूजा और प्रवेश, जाती और जन में से निर्धारित होने लगा जातीगत सिमाओ को लांगने पर दंड दिया जाता था मद्यकालीन भारती समाज में जातीगत भेदभाव के साथ-साथ धन और सत्ता के आधार पर भी अत्यधिक समाजिक असमानताएं थी सल्तनत और मुगल शाषन का प्रयास था शक्ती और संसाधन का केंद्री करण करना इसके फलसरूप उनके अधिकारी जिने मनसबदार और जागिरदार कहते थे दमनकारी और शोशनकारी होते गए उसी समय चाहेवा मुगल शाषन हो या विजयनगर जैसे छेत्री राज जिनकी नीती में धार्मिक सहिशनुता महतुपुन होती जा रही थी राजा वा बाश्या यह समझने लगे कि एक बहुधर्मी देश पर शाषन करने के लिए लोगों की धार्मिक स्वतंत्रता का सम्मान करना जरूरी है राज्य को धर्मिक आधार पर भेट भाव यथा संभवन नहीं करना चाहिए इस नीदी को मुगल बाश्या अकबर और उसके सलाकार अबुल फजल ने सुला कुल की नीदी कहा अकबर का कहना था कि बाश्या इश्वर का प्रतिनिदी है और जिस तरह इश्वर अपनी कृपा, वर्षा और धूप के रूप में हर धर्म के मनिश्यों पर समान रूप से बरसाता है उसी तरह बादशा को भी किसी से धर्म के आधार पर भेद भाव नहीं करना चाहिए उसकी जिम्मेदारी है कि राज्य में जितनी लोग हैं, विशान्ती से रहें और सम्रिद्धी पाएं यानि बादशा किसी एक धर्म के लोगों के लिए नहीं, बलकि सभी धर्मों के लोगों के लिए है अकबर एक तरह का बुद्धिवादी था, जो परंपरागत अंधिविश्वासी धर्म को स्विकार नहीं करना चाहता था वो चाहता था कि हर धर्मी की अच्छाई को हम अपनी बुद्धी द्वारा पहचान कर स्विकार करें और जो गलत लगता है उसे छोड़ दें कुछ इसी तरह की भावना ततकालिन भक्ती संतों में भी देखी जा सकती है इसी सामाजिक असमानता भेद भाव, धार्मिक विविदता और वैचारी टकराओं के बीच कबीर, रैदास, दादुदयाल, मीरा, तुलसिदास, सूरदास, गुरुनानक, आदिसंत हुए इन में से कई लोग ऐसे थे जिन्होंने उस काल के विभिन धर्मों की रूडिवादिता को नकारा और यह बताने का प्रयास किया कि इश्वर एक है और उन तक पहुशने के लिए किसी कर्म कांड या मंदिर या मस्ज़िद जाने की जरूरत नहीं है केवल उनके प्रती असीम प्रेम और दूसरे मनुश्यों की पीड़ा को दूर करने के प्रयास की जरूरत है इसी तरह के विचारों को नय उभर रहे समाजिक तबको जैसे कारिगर, छोटे वैपारी, किसान, आदिने उत्साह के साथ अपनाया इन में से कुछ जैसे नानक पंत, दादू पंत और कभीर पंत जैसे विशिष्ट पंत बने इनके विचार जन समानने के बीच उनके गीतों के माध्यम से पहुँच रहे थे जन समानने में से कुछ जो उन विचारों से अधिक प्रभावित थे, इन पंतों में शामिल हुए और विशेश आचरण वेजबूशा आदे के माध्यम से अपने पंत की पहचान बनाई ऐसा ही एक पंत सतनामियों का आज के हर्याणा राज्य में था उन्होंने जादपात के भेदभाव ततधार्मिक कर्मकांडों को समाप्त करने का प्रयास किया यही नहीं उन्होंने मुगल शाषन के दवनकारी अधिकारियों का भी पुर्जोर विरोध किया इस साम्प्रदाई की शुरुवात सन 1657 में नार नौल में हुई थी वे एक सृष्टिकर्ता इश्वर में विश्वास करते थे और उसकी उपासना के लिए मंदिर या मूर्ति पूजा की जगा सामुहिक भजन गायन करते थे कहा जाता है कि वे कबीर और नानक के भजन गाते थे वे घर बार त्यागने की जगा किसानी और ग्रिहस्त जीवन बिताते हुए इश्वर का ध्यान करने का आगरा करते थे 36 गड़ में भी धर्म सुधार समाजिक सुधार में कबीर पंथ दामा खेडा एवं सतनाम पंथ गुरु घासिदास गिरोध पूरी ने प्रभावी कारी किया